Assalamualaikum guys, आज हम बनाने जा रहे हैं hyderabadi khatti dal की मज़ेदार recipe. घर की बनाई हुई दाल चावल की बात ही कुछ अलग है। तो चलिए recipe की तरफ। यहाँ मैंने ले लिया है टू थर्ड्स कप तुअर दाल को, या अरहर दाल को। को अच्छी तरह से दो बार पानी से धो लीजिए और इसमें शामिल कर लीजिए तीन टमाटरों को इस तरह से स्लिट कर लेके। अब हम इसमें दो हरी मिर्चों को भी इस तरह से स्लिट करके इसमें शामिल कर लेंगे। अब इसमें शामिल कर लेंगे टू एंड हाफ कप्स पानी को। अब इसमें जाएगा हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च और एक बड़ा चम्मच तेल और एक टेबलस्पून भर के जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसको अच्छी तरह से मिला लीजिए, इस पर लिड लगा लीजिए और विज़ल को लगा लेके इसे पाँच से छः विज़ल तक पका लीजिए। पाँच से छः विज़ल के बाद कुकर का सारा प्रेशर रिलीज़ हो चुका है। अब हम ढक्कन को हटा लेंगे और इसे चेक कर लेंगे। देखिए दाल कितना अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसको एक घोटनी लेके इसे मैश कर लेंगे या एक अच्छा सा चम्मच लेके इसे मैश कर लेंगे। इसी वक्त हम थोड़ा सा छोटी नींबू का साइज़ का इमली ले लेंगे और इसे पानी में भिगो लेंगे एक दस मिनट के लिए और इसे अच्छी तरह से स्ट्रेन कर लेंगे। इसके सीड्स को हम डिस्कार्ड कर लेंगे, सिर्फ इसका पल्प को ही दाल में शामिल कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा करी पत्ता को भी शामिल कर लेंगे। अब जाएगा इसमें एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और अब इसमें डालेंगे हम एक टेबलस्पून भर के सॉल्ट को। ध्यान रहे कि दाल गलाते वक्त आप नमक को ना शामिल करें, इसको सबसे आखिर में ही शामिल करें क्योंकि इससे दाल अच्छी तरह से नहीं गलता। तो तड़के के लिए हम यहाँ पैन ले लेंगे और इसमें शामिल कर लेंगे one and half tablespoon oil और एक टीस्पून ज़ीरा और एक टीस्पून राई दाना। अब हम पाँच से दस कलियाँ लहसुन के ले लेंगे और इसे अच्छी तरह से चॉप करके तेल में शामिल कर लेंगे। जब लहसुन में हल्का सा रंग आ जाए और इसमें हल्की सी खुशबू आने लगे तब हम इसमें दो अदद सूखी हुई लाल मिर्च को आधी कट करके इसमें शामिल कर लेंगे। अब इसमें मुट्ठी भर करी पत्ता को भी शामिल कर लेंगे। अब हमारा तड़का बिल्कुल तैयार है दाल में जाने के लिए। अब हम दाल को इसमें शामिल कर लेंगे। देखिए हमारा मज़ेदार सा खट्टी दाल बन के तैयार है। चले इसको सर्व कर लेंगे। दाल में तड़का लगाने के बाद इसको पाँच मिनट के लिए उबाल लीजिए और फ्लेम को स्विच ऑफ कर लीजिए। हमारा गर्मा-गर्म hyderabadi khatti dal बन के तैयार है। इसको आप गर्मा-गर्म चावल से सर्व कीजिए। इसके साथ मैंने सर्व किया है मसालेदार प्रॉन फ्राई। इसको हम अगली वीडियो में जान लेंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।